Okay, good evening all of you. कैसे आप सभी? तो देखो, जो लास्ट क्लास में हमने सिलेबस डिस्कशन किया था कंप्यूटर नेटवर्क का, तो उसी पे आज की क्लास हम फर्स्ट क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो क्लास रहेगी हमारी डेटा कम्युनिकेशन, और उसके बाद हम नेटवर्क के कंसेप्ट को डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अब देखो पॉइंट समझो भाई, हमने जब कंप्यूटर नेटवर्क का सिलेबस डिस्कशन किया था तब भी हमने इस पॉइंट को बहुत अच्छे से क्लियर किया था कि आपको करना क्या है, आपको डिवाइसेज के बीच में जो पर्टिकुलर आपके पास जो डेटा है उसे शेयर करना है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर डेटा को शेयर करना, इसका मतलब है कि उसके लिए आपको एक नेटवर्क बनाने की रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले देखते हैं कि आपको आप जो नेटवर्क बनाते हो, नेटवर्क क्यों बनाते हो भाई, उसका रीजन क्या होता है नेटवर्क बनाने का। तो नेटवर्क बनाने की जो मेन जो कहानी है नेटवर्क बनाने की, वो कहानी ये है कि आपको क्या करना है, आपको जो आपके पास डेटा है, जो आपके पास इंफॉर्मेशन है, उसको शेयर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं कि हम बात करते हैं डेटा कम्युनिकेशन की। तो डेटा कम्युनिकेशन क्या होता है कि हमारे पास में डिवाइस होती है और उन डिवाइस की सहायता से हम क्या करते हैं, हमारे पास में जो भी डेटा है, हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है, उन इंफॉर्मेशन क्या करते हैं, हम शेयर करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे ये कह सकते हैं हम कि आपके जो पर्टिकुलर जो इन्फॉर्मेशन आप शेयर करोगे, ठीक है, वो पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन शेयरिंग आपकी या तो लोकल हो सकती है, रिमोटली हो सकती है, तो वो सारी कहानी ही हम नेटवर्क में चर्चा करेंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं भाई, जो डेटा कम्युनिकेशन के लिए सबसे पहले बात करते हैं, तो इसका मतलब होता है कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे करना क्या है, एक्चुअली आपको क्या करना है कि यहाँ पे हम कह रहे हैं information sharing, information information sharing between device, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ भाई डिवाइस के बीच में जो इंफॉर्मेशन को हम जो शेयर करते हैं, तो वो इंफॉर्मेशन शेयर करने करने मतलब इंफॉर्मेशन शेयर करने का मतलब है कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डेटा को कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है। भाई ध्यान रखना, यहाँ पे आपको साथ के साथ आपको नोट्स रेडी करते हुए चलना है, ठीक है। नोट्स रेडी चाहे आप शॉर्ट फॉर्म में नोट्स रेडी करो, लेकिन आपको एक बार के लिए अपने सेल्फ नोट्स रेडी जरूर से करना है, क्योंकि ये जो नोट्स है यही आपके वो वो की पॉइंट होते हैं जो आपको सक्सेस दिलवाते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, आपको नोट्स रेडी करने हैं। ओके, हम्म, देखो यहाँ पे हम कह रहे हैं डेटा को कम्युनिकेट करना है, इंफॉर्मेशन क्या करना है, शेयर करना है। अब बात आती है यहाँ पे डेटा कम्युनिकेशन करने के बात करते हैं, तो हम सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं डेटा कम्युनिकेशन में कि भाई आपके डेटा कम्युनिकेशन करने के लिए आपके पास कौन कौन से कंपोनेंट्स होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स, यहाँ बात कर लेते हैं कि आपके जो कंपोनेंट्स हैं डेटा कम्युनिकेशन के लिए, तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ डेटा कम्युनिकेशन कंपोनेंट्स। तो आज हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि डेटा को कम्युनिकेट करने के लिए डेटा कम्युनिकेशन कंपोनेंट, ठीक है। भाई आपके पास में कौन-कौन से कंपोनेंट होने चाहिए जिसकी सहायता से आप क्या कर पाओ, आप डेटा क्या, क्या कर पाओ, एक्सचेंज कर पाओ, किन के बीच में, डिवाइसेस के बीच में, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम सबसे स्मॉलेस्ट और सबसे इजी एक एग्जांपल लेके चलते हैं। भाई यहाँ पे हम कहेंगे कि आपके पास एक तो क्या होना चाहिए, भाई आपके पास एक तो सेंडिंग डिवाइस होनी चाहिए, भाई एक सेंडर होना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब सेंडर के रूप में कोई भी एक डिवाइस होनी चाहिए जो डेटा को सेंड करने की कैपेसिटी रखती है। इसका मतलब है अगर यहाँ पे हम कंपोनेंट का, कंपोनेंट की चर्चा करेंगे तो सबसे पहले बात करेंगे भाई एक तो क्या होना चाहिए आपका सेंडर होना चाहिए, ठीक है, पहला पॉइंट। सेकंड हम आप बात करते हैं भाई आपका सेकंड क्या होना चाहिए, आपके पास सेकंड क्या होना चाहिए, रिसीवर होना चाहिए। सेकंड क्या होना चाहिए, रिसीवर। देखो हमें डिवाइस के बीच में हमें बातचीत करवानी है, ठीक है। भाई जब भी आप कम्युनिकेशन की बात करते हो तो कम्युनिकेशन भी कम से कम आपके जो कम नॉर्मल अगर कम्युनिकेशन की बात करते हैं, बातचीत की बात करते हैं, तो उस टाइम भी कम से कम दो पर्सन होने चाहिए, ठीक है। वो बात अलग है कि मैं यहाँ पे मेरे कैमरे के साथ कम्युनिकेट कर रहा हूँ, लेकिन कैमरे के साथ कम्युनिकेट करने का मतलब कहीं ना कहीं वो जो पर्टिकुलर जो मैं यहाँ से डेटा ट्रांसमिट कर रहा हूँ वो आप, आप तक पहुँच रहा है। इसका मतलब है कि मैं कम्युनिकेट कर रहा हूँ तो आपको, आपके लिए कर रहा हूँ, मतलब आप तक मैं डेटा पहुँचा रहा हूँ, ठीक है। तो इसी टाइप से जब दो पर्सन कम्युनिकेट करते हैं तो भाई एक तो भेजने सेंडर, भाई जो सेंड करेगा, एक रिसीवर। सेम कहानी यहाँ पे डिवाइस के लिए होती है, एक तो सेंडर डिवाइस होती है, एक रिसीवर डिवाइस होती है, ठीक है। इसका मतलब है भाई एक ऐसी डिवाइस होनी चाहिए डेटा को सेंड करे, एक ऐसी डिवाइस होनी चाहिए डेटा को रिसीव करे। अब देखो, अब इन डेटा को सेंड करने वाली और डिवाइस को रिसीव करने वाली डिवाइस के बीच में कुछ ना कुछ क्या होना चाहिए भाई, कनेक्शन भी तो होना चाहिए इनके बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपका एक माध्यम भी होना चाहिए भाई, कनेक्शन भी होना चाहिए इनके बीच में, माध्यम होना चाहिए, तभी तो दूसरे एक दूसरे से क्या, क्या हो पाएँगे, जुड़ पाएँगे। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि क्या आपका ट्रांसमिशन मीडियम क्या होना चाहिए आपका, ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन मीडियम। अब देखो भाई ट्रांसमिशन मीडियम की यहाँ पे बात करेंगे, इसका मतलब माध्यम की यहाँ पे बात करेंगे, ध्यान रखना। ट्रांसमिशन मीडियम मतलब यहाँ पे क्या बात करेंगे, जब माध्यम की यहाँ पे बात करेंगे तो हम माध्यम के रूप में हम ठीक है, हम यहाँ पे वायर और वायरलेस कोई माध्यम यूज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे केबल्स की दुनिया पढ़ेंगे वायर में तो, और वायरलेस हम देखेंगे आपके रेडियो, माइक्रो, इंफ्रारेड, ठीक है। तो यहाँ पे आपके जो ट्रांसमिशन मीडियम है वो क्या करेगा, वो आपके दोनों डिवाइस को एक दूसरे से क्या करेगा, कनेक्ट करेगा, ठीक है। आपकी सेंडर डिवाइस होगी, आपकी रिसीवर डिवाइस होगी, आपके पास क्या होगा, ट्रांसमिशन मीडियम हो गया, माध्यम हो गया, इन दोनों डिवाइस के बीच को हम कनेक्ट कर दिया हमने। अब बात आती है कि आपको इन दोनों डिवाइस के बीच में बातचीत करवानी है, तो भाई बातचीत करवाने के लिए आपके पास कोई मैसेज तो होना चाहिए ना, डेटा तो होना चाहिए जो आप भेजोगे। तो नेक्स्ट अगर मैं कंपोनेंट्स की बात करूं तो नेक्स्ट कंपोनेंट्स यहाँ पे क्या होता है, आपके पास एक मैसेज होना चाहिए जिसे हम क्या करेंगे, जिसे हम ट्रांसमिट करेंगे, जिसे क्या करेंगे, ट्रांसमिट करेंगे। अच्छा, क्या यहाँ पे ये दोनों डिवाइस क्या अपने आप कम्युनिकेट करने लग जाएँगे? भाई सपोज करो ये दोनों डिवाइस का मतलब ये दोनों कंप्यूटर हैं, क्या दोनों कंप्यूटर एक दूसरे से अपने आप कम्युनिकेट करने लग जाएँगे? नहीं, ऐसा तो नहीं होता है। तो फिर कम्युनिकेट कैसे करेंगे?
कम्युनिकेट करने के लिए यहाँ पे इन दोनों डिवाइस के बीच में हमें कुछ रूल डिफाइन करने पड़ेंगे, और जब तक हम वो रूल डिफाइन नहीं करते तब तक ये एक दूसरे से बातचीत नहीं कर सकते। देखो ध्यान रखना, आपका जो कंप्यूटर जो होता है वो एक ऐसी डिवाइस होती है जो आपके सिर्फ और सिर्फ आपके ह्यूमन द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शन के बेस्ड पे एक वर्क करती है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हमारे पास में क्या होना चाहिए, यहाँ पे हमारे पास में क्या होना चाहिए, प्रोटोकॉल होना चाहिए। और प्रोटोकॉल की अगर यहाँ पे बात करें तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हमारे पास सेट ऑफ रूल्स होना चाहिए, ठीक है। प्रोटोकॉल, देखो प्रोटोकॉल यहाँ पे आपके सेंडर और रिसीवर दोनों के पास यहाँ पे आपके क्या होना चाहिए, प्रोटोकॉल होना चाहिए। और ये प्रोटोकॉल को ही हम क्या कहते हैं भाई, आपके पास क्या होना चाहिए, सेट्स ऑफ रूल, ठीक है, रूल्स का समूह होना चाहिए, हम कह रहे हैं सेट ऑफ रूल्स, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं कि यहाँ पे ये आपके टोटल आपके फाइव कंपोनेंट होते हैं जब भी हम डेटा कम्युनिकेशन की बात करते हैं, ठीक है। डेटा कम्युनिकेशन के लिए फाइव कंपोनेंट कौन कौन से हो गए, सेंडर, डेटा को सेंड करने वाली डिवाइस, रिसीवर, डेटा को रिसीव करने वाली डिवाइस, ट्रांसमिशन मीडियम, देखो माध्यम, इन दोनों डिवाइस को एक दूसरे से जोड़ने के लिए हमारे पास जो माध्यम है, अब ये माध्यम आपका कुछ भी हो सकता है, आगे चल के हम ये सारी कहानी पढ़ेंगे आगे चल के ट्रांसमिशन मीडियम में भैया माध्यम के रूप में आपकी केबल भी हो सकती है। और केबल में बात करेंगे तो वहां पे हम देखेंगे आपकी किस टाइप केबल हो सकती है, भैया आपकी ट्विस्टेड पेयर केबल हो सकती है, कोएक्सियल केबल हो सकती है, ऑप्टिकल फाइबर केबल हो सकती है, और इन सभी केबल की अलग अलग विशेषता होती है। भाई twisted pair cable, coaxial cable तो आपके किसमें इलेक्ट्रिकल करंट के फॉर्म में डेटा फ्लो करेगी, ऑप्टिकल फाइबर किसमें करेगी, आपके लाइट की फॉर्म में डेटा फ्लो करेगी। और सेकंड हम बात करेंगे किसकी, वायरलेस की। इसका मतलब है कि हमारे वहां पे क्या किसी टाइप का कोई फिजिकल माध्यम नहीं है, वायरलेसली कम्युनिकेट करना है, तो उसमें वेव की बात करेंगे और वेव्स की कहानी पढ़ेंगे तो वहां पे आपकी क्या पढ़ेंगे, रेडियो वेव, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, तो ये सारी हमें स्टडी करनी है। अब हमें हमारे सब्जेक्ट में स्टडी क्या करना है, मैक्सिमम जो हमें स्टडी करना है वो इन प्रोटोकॉल्स के बारे में स्टडी करना है, इन रूल्स के बारे में स्टडी करना है कि इन दोनों डिवाइस के बीच में बातचीत करवाने के लिए हमारे पास कौन कौन से रूल होने चाहिए, उनको हमें बहुत अच्छे से स्टडी करना है। तो सबसे पहले हेडिंग डालिए कि आपके डेटा कम्युनिकेशन के कंपोनेंट, ठीक है, जल्दी से हेडिंग डालिए, आज का पहला टॉपिक स्टार्ट कीजिए, डेटा कम्युनिकेशन कंपोनेंट। ओके, जल्दी से तुरंत हेडिंग डालिए, हम्म, डेटा कम्युनिकेशन कंपोनेंट। ओके, तो देखो डेटा कम्युनिकेशन कंपोनेंट में डायग्राम बनाइए पहले, फिर उसके बाद हम कंपोनेंट्स की बात करेंगे, कौन कौन से इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं। हम्म, जल्दी से पहले डायग्राम बनाइए एक बार।
साथ के साथ आपको नोट्स जरूर से रेडी करना है, क्योंकि जब तक आप सेल्फ नोट्स रेडी नहीं करोगे तब तक आपको खुद को इंटरेस्ट नहीं आएगा पढ़ने में, ठीक है। अब यहाँ पे कंपोनेंट्स की बात कर लेते हैं। देखो आपका जो पहला कंपोनेंट होता है उसको हम बात करते हैं क्या होता है, सेंडर होता है, ठीक है। तो भाई जो भी मैं यहाँ पे इंग्लिश में लिख रहा हूँ, आप साथ के साथ हिंदी में भी आप नोट डाउन करते रहो। भाई जो स्टूडेंट हिंदी में आपके नोट्स बनाना चाहते हैं वो साथ के साथ हिंदी में नोट्स बनाते रहो, ठीक है। तो सेंडर क्या होता है, सेंडर एक डिवाइस होती है जो डेटा को सेंड करने की कैपेसिटी रखती है, ठीक है। तो लिखो यहाँ पे, सेंडर एक डिवाइस होती है जो डेटा को सेंड करने की कैपेसिटी रखती है, ठीक है। क्या होती है आपकी, एक डिवाइस होती है जो डेटा को सेंड करने की कैपेसिटी रखती है। कौन, सेंडर, ठीक है। अब सेंडर के रूप में आपकी कोई भी डिवाइस हो, देखो ध्यान रखना सेंडर के रूप में यहाँ पे आपकी कोई भी डिवाइस हो सकती है। अगर मैं एग्जांपल की बात करूं तो सेंडर के रूप में आपके पास क्या हो सकता है, भाई नॉर्मली आपके पास यहाँ पे बात करता हूँ कंप्यूटर के रूप में बात करता हूँ, तो आपके पास क्या हो सकता है भाई, आपके पास पीसी हो सकता है, पर्सनल कंप्यूटर हो सकता है, आपके पास लैपटॉप हो सकता है, ठीक है, आपके पास यहाँ पे मोबाइल फोन हो सकता है, भाई जो भी आपके पास, ठीक है। सेंडर आपकी डिवाइस होती है डेटा को सेंड करने की कैपेसिटी रखती है, ठीक है। बस सिर्फ इतना से ध्यान रखना है, इस ये जो डिवाइस है ये डेटा को सेंड करने की कैपेसिटी रखे, ओके, सेंडर। अच्छा नेक्स्ट हम बात करते हैं रिसीवर। नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, रिसीवर की बात करते हैं। देखो रिसीवर की बात करते हैं और रिसीवर की कहानी के रूप में हम देखेंगे तो रिसीवर भी क्या होती है भाई, रिसीवर भी एक डिवाइस होती है जो डेटा को रिसीव करने की क्या रखती है, कैपेसिटी रखती है। तो इसमें पॉइंट लिखो, रिसीवर एक डिवाइस होती है जो कि डेटा को रिसीव करने की कैपेसिटी रखती है। एक डिवाइस होती है जो कि डेटा को रिसीव करने की कैपेसिटी रखती है, that can capable to receive data, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि रिसीवर एक डिवाइस होती है डेटा को रिसीव करने की कैपेसिटी रखती है, ठीक है। भाई एग्जाम्पल के रूप में हम सिंपल सी सिंपल सा वही कहानी आपकी, भाई नॉर्मल आपके पास में क्या हो सकता है, कंप्यूटर पीसी हो सकता है आपके पास में, ठीक है। उसके अलावा बात कर लेते हैं आपके पास लैपटॉप हो सकता है, ठीक है। फिर इस देखो यहाँ पे प्रिंटर भी आपकी क्या है भाई, प्रिंटर भी एक रिसीवर डिवाइस है। भाई आपको पता है ना प्रिंटर आपके डेटा को रिसीव करके प्रिंट प्रिंट आउट देता है, इसका मतलब क्या है, सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो प्रिंटर भी क्या है आपकी रिसीवर डिवाइस के रूप में हो सकती है, क्योंकि हम क्या करते हैं, हम पर्टिकुलर हमारे पास में जो जो पीसी हमारे पास में जो कंप्यूटर या लैपटॉप या डेस्कटॉप जो भी मौजूद होता है उससे हम कमांड दे सकते हैं, किसको, प्रिंटर से कुछ भी प्रिंट करने की, ठीक है। तो प्रिंटर क्या होता है आपका, एक रिसीवर डिवाइस हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सेंडर और रिसीवर क्या है, दोनों एक डिवाइस होती है जो आपके डेटा को सेंड करने की, रिसीव करने की कैपेसिटी रखती है। अब देखो थर्ड यहाँ बात करते हैं किसकी, ट्रांसमिशन मीडियम। देखो यहाँ बात करते हैं ट्रांसमिशन मीडियम की बात करते हैं। अब देखो पॉइंट समझो, ट्रांसमिशन मीडियम, इसका मतलब होता है कि यहाँ पे हम बात करते हैं भाई आपके माध्यम होते हैं, ठीक है। इसका मतलब होता है कि यहाँ पे आपके सेंडर और रिसीवर डिवाइस को एक दूसरे से कनेक्ट करने का एक माध्यम होता है। कौन? ट्रांसमिशन मीडियम। अब इसके रूप में हम वायर, वायरलेस, हम सारी जो भी अब आगे कहानी है वो सारी हम केबल्स में, वायरलेस डिवाइसेस के रूप में हम सारी चीजें पढ़ेंगे। तो यहाँ पे लिखो, यहाँ पे लिखो आप, ट्रांसमिशन मीडियम एक माध्यम होता है, माध्यम होता है जो कि, जो कि सेंडर और रिसीवर डिवाइस को एक दूसरे से कनेक्ट करता है, सेंडर एंड रिसीवर, ठीक है। तो क्या होता है, एक माध्यम होता है जो सेंडर और रिसीवर डिवाइस को एक दूसरे से क्या करता है, कनेक्ट करता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगर मैं ट्रांसमिशन मीडियम की बात करूँ भाई, तो माध्यम की बात करूँ तो यहाँ पे हम केबल्स के रूप में जब कहानी पढ़ेंगे भैया, तो आपकी क्या होगी, केबल होगी। और केबल के रूप में हम देखेंगे कौन कौन सी केबल आपके पास क्या होगी भाई, ट्विस्टेड पेयर केबल होगी। कौन सी, कौन सी होगी, ट्विस्टेड पेयर केबल होगी, ठीक है। सेकंड अब बात करते हैं आपके पास में क्या होगी, कोएक्सियल केबल होगी, ट्विस्टेड पेयर केबल होगी, कोएक्सियल केबल होगी। या फिर हम बात करते हैं किसकी, ऑप्टिकल फाइबर केबल की बात करते हैं, किसकी, ऑप्टिकल फाइबर केबल की बात करते हैं, ठीक है। तो केबल्स की, केबल्स के रूप में अगर हम चर्चा करेंगे तो आपके ट्विस्टेड पेयर केबल होगी, कोएक्सियल केबल होगी, या फिर बात करेंगे किसकी, ऑप्टिकल फाइबर केबल की बात करेंगे, ठीक है। सेकंड हम बात करते हैं भाई, यहाँ पे हम बात करते हैं वायरलेस की बात करते हैं। देखो अगर जब हम वायरलेस की चर्चा करते हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ पे आपकी वेव्स होती हैं, और वेव्स आपकी किस फॉर्म में होती हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं। बहुत अच्छे से यहाँ पे चीजों को समझेंगे। तो वेव्स के रूप में क्या पढ़ेंगे हम भाई, आपके रेडियो वेव होगी, ठीक है, कौन सी वेव होगी आपके, रेडियो वेव होगी। फिर हम यहाँ पे चर्चा करेंगे किसकी, आपकी माइक्रोवेव होगी, माइक्रोवेव होगी। और फिर हम चर्चा करेंगे किसकी, इंफ्रारेड होगी ना, ठीक है। तो आपकी क्या होती है, वेव होती है, ओके। तो यहाँ पे आपके क्या होता है, ट्रांसमिशन जो मीडियम होता है वो एक टाइप में कह सकता हूँ माध्यम होता है आपके सेंडर और रिसीवर को एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए। अब ध्यान रखना, सेंडर और रिसीवर को कनेक्ट करने के लिए हम दोनों तरीके यूज कर सकते हैं, वायर और वायरलेस दोनों। और वायर के रूप में केबल्स की बात करेंगे, केबल्स में ट्विस्टेड पेयर केबल होगी, कोएक्सियल केबल होगी, फाइबर ऑप्टिकल केबल होगी। वायरलेस में बात करें रेडियो होगी, माइक्रोवेव होगी, इंफ्रारेड होगी, ठीक है। तो इनकी, इनकी सारी कहानी हम सेपरेट अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो जल्दी से नोट डाउन कीजिए। भाई जो हिंदी वाले बच्चे हैं वो साथ के साथ अब हिंदी में नोट्स बनाते रहिए।
साथ के साथ आप नोट्स बनाते रहिए, जो हिंदी वाले बच्चे हो हिंदी में लिखना चाहें तो साथ साथ नोट्स बनाते रहो। देखो सेंडर रिसीवर ट्रांसमिशन मीडियम हो गया। अगर नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट यहाँ पे क्या आता है आपका, नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, मैसेज की बात करते हैं। मैसेज की बात करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, आपके पास में जो डेटा होता है जिसे हम सेंड करना होता है, ठीक है। तो मैसेज क्या होता है, मैसेज एक डेटा होता है जिसे आपके सेंडर और रिसीवर के बीच में क्या किया जाएगा, ट्रांसमिट किया जाएगा, ठीक है। तो लिखो यहाँ पे मैसेज, मैसेज एक इंफॉर्मेशन या डेटा होती है, इंफॉर्मेशन या डेटा होती है जिसे, इंफॉर्मेशन या डेटा होती है जिसे सेंडर और रिसीवर के बीच में शेयर किया जाएगा। हम्म, ठीक है। एक क्या होता है मैसेज, क्या होता है आपका एक डेटा होता है जो आपके सेंडर और रिसीवर के बीच में क्या किया जाएगा, शेयर किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितने नंबर था ये, फोर्थ नंबर ना, तो आपको फोर्थ नंबर कंपोनेंट क्या हो गया, मैसेज। और फिफ्थ नंबर कंपोनेंट की बात करूँ तो आपका क्या हो गया, प्रोटोकॉल हो गया। क्या होगा आपका, प्रोटोकॉल। देखो प्रोटोकॉल का मतलब होता है रूल, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ प्रोटोकॉल मतलब क्या होता है, मैं यहाँ पे कह रहा हूँ सेट ऑफ रूल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपके रूल का समूह, जो आपके रूल्स हैं उनके समूह, इसका मतलब है सिंपल सी बात है, ध्यान रखना जब भी हम नेटवर्क की दुनिया की बात करते हैं तो नेटवर्क की दुनिया में जो हमारे पास प्रोग्राम है उन्हीं प्रोग्राम को हम यहाँ पे रूल्स के समूह के रूप में बात करते हैं। अब देखो ध्यान रखना आगे जैसे जैसे हम नेटवर्क में आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आपके रूल्स के समूह के रूप में जब हम बात करेंगे तो आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रूल्स की बात करेंगे, ठीक है। इसका मतलब है कि आपके नेटवर्क के अकॉर्डिंग आपके रूल्स काम आते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम नेक्स्ट जब चलेंगे तो हम ओएसआई स्टैंडर्ड के ऊपर चलेंगे, तो वहाँ पे वो सारे के सारे जो आपके ओएसआई मॉडल हैं, ओएसआई मॉडल की जो लेयर है उसकी लेयर की जो फंक्शनलिटी है वहाँ पे आपके रूल्स ही लिखे होते हैं सारे, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्रोटोकॉल की बात करेंगे, इसका मतलब सेट ऑफ रूल्स। तो यहाँ पे प्रोटोकॉल में लिखो, लिखो प्रोटोकॉल रूल का समूह होता है, प्रोटोकॉल रूल का समूह होता है, प्रोटोकॉल रूल्स का समूह होता है जो कि, जो कि सेंडर और रिसीवर डिवाइस के द्वारा, जो कि सेंडर और रिसीवर डिवाइस के द्वारा, सेंडर और रिसीवर डिवाइस के द्वारा डेटा को, डेटा को एक्सचेंज, डेटा को आदान प्रदान करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे मैं देखो इसमें अगर प्रोटोकॉल्स की बात करें तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे क्या होता है आपका प्रोग्राम होता है, यहाँ पे क्या होता है आपका भाई प्रोग्राम होता है, ठीक है। और अगर मैं प्रोग्राम की बात करूंगा तो यहाँ पे क्या होता है आपकी सेट्स ऑफ
क्या होता है, सेट्स ऑफ इंस्ट्रक्शन होती है। भाई आपकी क्या होती है, इंस्ट्रक्शन का समूह होता है, ठीक है। तो हम सेम वही कहानी की बात करते हैं, आपकी क्या होती है, इंफॉर्मेशन का समूह होता है, ठीक है। तो देखो ध्यान रखना, जब भी हम, जब भी हम बात करते हैं कोई पर्टिकुलर जो आपके पास में जो कंप्यूटर है वो आपके दो कंपोनेंट से मिलकर बनता है। भाई आपको पता है कि हार्डवेयर पार्ट होता है, एक सॉफ्टवेयर पार्ट होता है। तो जो हार्डवेयर पार्ट होता है वो अपने आप कभी कोई काम नहीं करके देगा आपको। हार्डवेयर पार्ट को काम करवाने के लिए हमें रूल्स बताने पड़ते हैं, और जो हम रूल्स बताते हैं वो किस रूप में बताते हैं, वो हम वहां पे इंस्ट्रक्शन के रूप में बताते हैं। हम वहां पे इंस्ट्रक्शन देते हैं उस पर्टिकुलर हार्डवेयर को कि आपको ये टास्क परफॉर्म करनी है, ठीक है। इसलिए अगर मैं नॉर्मल अगर कंप्यूटर की डेफिनेशन की बात करें तो सिंपल सा मतलब आपको एक अगर मैं इजी वे में आपसे पूछूं भाई what is computer, होता क्या है कंप्यूटर, अगर डेफिनेशन की बात करूं तो आप क्या कहोगे। देखो एक बहुत ईजी सा क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ भाई, जैसे ये आपके कितने हो गए, फाइव कंपोनेंट्स हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे एक नॉर्मल मैं कंप्यूटर की जिक्र कर लेता हूँ भाई, आपके पास नॉर्मल जो कंप्यूटर है उस, उसका मतलब क्या होता है, ठीक है। मैं कह रहा हूँ आपके पास जो नॉर्मल जो कंप्यूटर है उसका मतलब क्या होता है। देखो कंपोनेंट्स के बीच में एक छोटा सा चर्चा कर लेता हूँ आपको। तो देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि कंप्यूटर क्या होता है, एक कंप्यूटेशनल डिवाइस होती है। कैसी डिवाइस होती है, कंप्यूटर मतलब कंप्यूट करने के लिए इसको यूज किया जाता है। मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कंप्यूटर क्या होता है, computer is a computational device. देखो पॉइंट समझना, या मैं कह रहा हूँ computer is a computational, computer is a computational device, ठीक है। कंप्यूटेशनल डिवाइस होती है that can use to, that can use to process the data. देखो हिंदी वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छे से समझाऊंगा, पहले यहां पे मैं कह रहा हूं that can use to process, process the data, process the data under the control of, under the control of program. देखो बहुत बहुत शानदार कंसेप्ट है यहाँ पे कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपसे कोई भी, देखो आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हो तो एटलीस्ट आपको ये तो पता होना चाहिए कि आपका कंप्यूटर करता क्या है, ठीक है। इसका मतलब होता है कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कंप्यूटर क्या होता है, एक कंप्यूटेशनल डिवाइस होता है। देखो कंप्यूटेशनल मतलब होता है कंप्यूट करना, ठीक है, मतलब क्या होता है, कुछ ना कुछ हम प्रोसेस करेंगे। देखो that can use to process, देखो प्रोसेस the data, then ना यहाँ पे आपके जो पर्टिकुलर जो हम कंप्यूटर की बात करते हैं वो हमेशा किसी डेटा को प्रोसेस करने का कार्य करता है, और वो डेटा को प्रोसेस करने के लिए पहले से एक प्री डिफाइन क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है, उस प्रोग्राम की सहायता से वो डेटा को प्रोसेस करता है। इसी, इसी टाइप से आप कहते हो भाई, यही तो आप कंसेप्ट पढ़ते हो बेसिक में कि क्या करते हो आप, इनपुट देते हो, इनपुट देने के बाद क्या होती है आपकी भाई प्रोसेसिंग होती है, इनपुट देते हो उस पर क्या होती है आपकी प्रोसेसिंग होती है, और साथ में आप क्या यहाँ पे आपको प्राप्त क्या होता है, आपको आउटपुट प्राप्त होता है। आपके I am exam में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये आपकी साइकिल पूछी हुई है, इनपुट प्रोसेस आउटपुट, तो सेम सेम डिटो यही कहानी करोगे आप। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे जब इनपुट दोगे, यहाँ पे प्रोसेसिंग करोगे, तो प्रोसेसिंग करने के लिए यहाँ पे आपसे, आपके पास क्या होगा, आपके पास पहले से यहाँ पे क्या होगा, आप बस प्री डिफाइन, देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूं, यहाँ पे आपको प्री डिफाइंड प्रोग्राम होगा, पहले से आपके बना बनाया एक प्रोग्राम होगा, उस प्रोग्राम की सहायता से ही यहाँ पे क्या करेंगे, जो इनपुट डेटा है उसको प्रोसेस करेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब होता है कि जब भी हम कंप्यूटर की दुनिया की बात करते हैं तो सिंपल सा कंसेप्ट ये है कि आपको करना क्या है भाई, आपको ये जो दोनों जो डिवाइस हैं, इन दोनों डिवाइस के बीच में आपको डेटा एक्सचेंज करना है। फिजिकली कनेक्ट कर दिया, कनेक्ट करने के बाद भी यहाँ पे इनके अंदर दोनों डिवाइस के अंदर आपको प्रोग्राम लिखना जरूरी है, क्योंकि बिना प्रोग्राम के लिखे, बिना इनको इंस्ट्रक्शन दिए ये एक दूसरे से बातचीत नहीं कर सकती। तो आपके टोटल अगर मैं कंपोनेंट्स की बात करूं तो आपके टोटल कंपोनेंट्स आपके फाइव कंपोनेंट्स होते हैं डेटा कम्युनिकेशन के, सेंडर, रिसीवर, ट्रांसमिशन मीडियम, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं मैसेज की और प्रोटोकॉल की, ठीक है। टोटल आपके फाइव कंपोनेंट्स होते हैं। एक बार तुरंत आपके छोटा से नोट में करके एक पॉइंट लिख लीजिए, बहुत अच्छा पॉइंट है, ठीक है। तो ये भी आपको जनरल एक नॉलेज होनी चाहिए। हम्म। जो पर्टिकुलर क्लास है, ये क्लास आपके जो यूट्यूब पे है live mode, only live mode पे रहती है, तो डेफिनेटली आप इस क्लास का बेनिफिट ले सकते हो यूट्यूब से भी। अगर आप ओनली लाइव मोड में क्लास देखना चाहते हो तो डेफिनेटली देख सकते हो, क्योंकि यूट्यूब पे भी आपके लाइव मोड में जाती है क्लास है। बाद में हाँ वो बाद में प्राइवेट हो जाती है, बट हाँ लाइव मोड में यूट्यूब पे अवेलेबल है, ठीक है। तो then आपको एक बहुत ईजी सी डेफिनेशन है, कोई भी आपसे पूछे, आप ऐसे रटते रहते हो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है, ये होती है, वो होती है, एक, एक सटीक आपको मतलब एक प्रॉपरली एक डेफिनेशन याद होनी चाहिए। इसका मतलब जिसमें एक्चुअल में रियल में वो चीजें निकल के आए, ठीक है। कंप्यूटेशनल डिवाइस कंप्यूट करती है, ठीक है, किसको प्रोसेस करती है, किसको, डेटा को, लेकिन अपने आप नहीं करती, under the control of program, ठीक है। अब देखो, अब नेक्स्ट कहानी बात करते हैं कि भाई जो भी, जब भी हम डेटा को एक्सचेंज करने की बात करते हैं, डेटा को कम्युनिकेशन करने की बात करते हैं, तो डेटा को कम्युनिकेशन करने के टाइम पे हमारे कुछ रूल्स होते हैं, हमारे कुछ करेक्टरिस्टिक्स होती है। इसका मतलब है कि डेटा कम्युनिकेशन करने के लिए कुछ विशेषताएं होती है, वो विशेषता की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहां मैं कह रहा हूं नेक्स्ट अगर टॉपिक की बात करें, अगले टॉपिक की बात करें तो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम क्या, डेटा कम्युनिकेशन। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका data communication component, sorry components नहीं, डेटा कम्युनिकेशन प्रॉपर्टीज या करेक्टरिस्टिक, ठीक है, डेटा कम्युनिकेशन करेक्टरिस्टिक, ठीक है। करेक्टरिस्टिक मतलब विशेषता। तो डेटा कम्युनिकेशन करने के लिए हमारे पास क्या क्या विशेषता होती है, तो करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं, या फिर हम बात कर लेते हैं किसकी, प्रॉपर्टीज की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो भाई यहाँ पे बात कर लेते हैं कि डेटा कम्युनिकेशन करने के लिए आपके पास में क्या क्या विशेषता होनी चाहिए, ठीक है। हिंदी वाले बच्चे लिख सकते हो, करेक्टरिस्टिक्स मतलब विशेषता। तो डेटा कम्युनिकेशन मतलब डेटा को आपको डिवाइस के बीच में आदान प्रदान करना है, ठीक है। आदान प्रदान करने के लिए आपको क्या करना है, क्या क्या विशेषता है, ठीक है। देखो ये आपकी जो पर्टिकुलर क्लास है इसका टाइमिंग आपके थ्री ओ क्लॉक से six o'clock seven o'clock तक रहेगा। आज आपके ड्यू टू सम डिस्टर्बेंस मैंने आपको बता भी दिया था, उस वजह से क्लास का टाइम लेट है। बाकी आपके थ्री ओ क्लॉक से six o'clock seven o'clock ही रहने वाला है। देखो तो यहाँ पे हम पहली विशेषता की बात करते हैं, भाई आपका जब भी हम बात करते हैं डेटा कम्युनिकेशन की तो पहले विशेष बात करते हैं डिलीवरी। इसका मतलब है कि जब भी हम किसी सेंडर से रिसीवर के बीच में डेटा कम्युनिकेशन की बात करेंगे तो आपने जब डेटा भेजा है तो वो जिसके लिए भेजा है ना उस तक डिलीवर होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात देखो डिलीवरी, दूसरी बात करते हैं एक्यूरेसी, दूसरी क्या बात करते हैं एक्यूरेसी, ठीक है। थर्ड यहाँ पे चर्चा करते हैं, देखो डिलीवरी, एक्यूरेसी, फिर बात करते हैं टाइमलीनेस, ठीक है। और फिर यहाँ पे लास्ट हम पॉइंट की बात करते हैं किसकी, जिटर की। लास्ट पॉइंट किसकी बात करते हैं, जिटर की। देखो डेटा कम्युनिकेशन के लिए आपकी टोटल जो चार जो विशेषता होती है उस चार विशेषता को समझो। देखो यहाँ पे कह रहा हूं मैं डिलीवरी, इसका मतलब है सही पर्सन सही डिवाइस के पास डेटा पहुंचना चाहिए, ठीक है। एक्यूरेसी, सही रूप में जो आपने भेजा है वही डेटा पहुंचना चाहिए, एक्यूरेसी सही रूप में डेटा पहुंचना चाहिए। टाइमलीनेस, सही टाइम पे डेटा पहुंचना चाहिए। और जिटर, जिटर का मतलब होता है जब हम कई बार बात कर लेते हैं आपके डेटा पैकेट के बीच का जो वेरिएशन है ना वो भी फिक्स होना चाहिए। जैसे सपोज करो यहाँ से आपके जब मैं लाइव क्लास ले रहा हूँ तो लाइव क्लास में जब मेरा जो वीडियो है ये वीडियो आपके स्ट्रीमिंग होके आपके पास क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है, ठीक है। अब देखो ध्यान रखना इस पे भी आपके क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट आईए के एग्जाम में, भाई स्ट्रीमिंग होता है वीडियो तो उस टाइम पे तो आप स्ट्रीमिंग लाइव देख सकते हो, लेकिन उसके बाद में जब दोबारा से उस वीडियो को देखते हो तो वो कौन से कहाँ से उठ के आता है, सारे क्वेश्चन पे डिस्कशन करेंगे, don't worry. तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि जब मैं यहाँ पे डेटा आपके पास पहुंचा रहा हूँ, इसका मतलब है कि मेरी क्लास स्ट्रीमिंग हो रही है, ठीक है। स्ट्रीमिंग हो, होके क्या हो रही है, आप तक पहुंच रही है। तो इसका मतलब जब आप यहाँ से जो डेटा डिलीवर किया जा रहा है वो डेटा आपके जब पहुंच रहा है तो उस जब आपके पास में डेटा पहुंचता है तो पैकेट्स के रूप में पहुंचता है। भाई आगे समझेंगे पैकेट्स क्या होता है। इसका मतलब होता है डेटा आपके छोटे छोटे, मैं कह रहा हूँ पार्ट्स में पहुंचता है। तो जब छोटे छोटे पार्ट्स में डेटा पहुंच रहा है तो उन पार्ट्स के बीच का जो गैप है ना वो फिक्स होना चाहिए, एल्स आप वीडियो और ऑडियो प्रॉपर नहीं देख पाओगे, एल्स आपकी बफरिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो बफरिंग स्टार्ट नहीं हो इसके लिए इसका मतलब डेटा पैकेट के बीच का वेरिएशन क्या होना चाहिए, फिक्स होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे बात कर लेते हैं डिलीवरी, इसका मतलब होता है सही पर्सन। देखो यहाँ बात करते हैं राइट, राइट पर्सन, डिलीवरी मतलब सही पर्सन, सही पर्सन भाई यहाँ पे पर्सन मतलब है आपके सही डिवाइस, ठीक है, सही डिवाइस तक आपके डेटा पहुंचना चाहिए, ठीक है। तो हिंदी वाले बच्चे मेरे साथ लिख सकते हो आप, डेटा कम्युनिकेशन में डिलीवरी में लिख सकते हो आप, सही डिवाइस तक डेटा पहुंचना चाहिए, ठीक है। एक्यूरेसी, देखो यहाँ मैं कह रहा हूं राइट डेटा, इसका मतलब है एक्यूरेसी का मतलब है कि आपका डेटा का रूप, मतलब जो डेटा आपने सेंड किया है वो एग्जैक्टली वही डेटा आपका क्या रिसीव होना चाहिए। क्योंकि आगे देखेंगे नेटवर्क की दुनिया में देखिए भाई हमने डेटा सेंड किया है, अब सपोज करो हमारा रिसीवर तो अमेरिका में बैठा है, तो हमें ये कैसे पता लगेगा हमने जो सेंड किया है वही रिसीवर को रिसीव हो रहा है। तो ये सारी कहानी समझेंगे, ठीक है। तो ये डेटा कम्युनिकेशन की विशेषता होती है, विशेषता होनी चाहिए कि आपके सही पर्सन तक डेटा जाना चाहिए, सही रूप में डेटा जाना चाहिए, मतलब सही डेटा जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद टाइम, सही टाइम पे, राइट टाइम पे डेटा जाना चाहिए, या मैं कह रहा हूँ राइट टाइम पे डेटा जाना चाहिए आपका, सही टाइम पे आपका डेटा पहुंचना चाहिए। और यहाँ मैं कह रहा हूँ डेटा पैकेट के बीच का जो वेरिएशन है, या मैं कह रहा हूँ देखो यहाँ मैं कह रहा हूँ वेरिएशन बिटवीन डेटा पैकेट, आपके डेटा पैकेट के बीच का जो वेरिएशन है, variation between data packet are fixed. Data packet के बीच का जो गैप है, देखो डेटा पैकेट के बीच का जो गैप है वो फिक्स होना चाहिए, ठीक है। तो हिंदी वाले बच्चे साथ में लिख सकते हो, यहाँ पे पॉइंट लिख सकते हो। डिलीवरी का मतलब होता है सही डिवाइस तक डेटा पहुंचना चाहिए, ठीक है। एक्यूरेसी मतलब होता है सही रूप में डेटा पहुंचना चाहिए, सही रूप में मतलब जो आपने सेंड किया है वही आपका डेटा रिसीव होना चाहिए। फिर बात करते हैं टाइमलीनेस। टाइमलीनेस मतलब होता है सही टाइम पर डेटा पहुंचना चाहिए। भाई जब आपने डेटा सेंड किया, आप सपोज करो यहाँ से मैं लाइव स्ट्रीम कर रहा हूँ, तो यहाँ से जो मैं डेटा सेंड कर रहा हूँ लाइव स्ट्रीम में आपको इसका मतलब है कि थोड़े से गैप के बाद आपको डेटा मिलना चाहिए। अगर वो नहीं मिल रहा तो क्या आपके काम का ही नहीं है वो वो लाइव स्ट्रीम के आपके क्या काम की। भाई आपको प्रॉपर टाइम पे डेटा मिल रहा है तभी तो आप मेरे से कम्युनिकेट कर पाओगे, तभी तो टू वे कम्युनिकेशन चलेगा, ठीक है। और ना नेक्स्ट बात करें जिटर, इसका मतलब है कि आपके डेटा पैकेट्स के बीच के जो वेरिएशन है ना वो फिक्स होने चाहिए। तो ये आपके टोटल कितनी आपकी चार विशेषता होती है किसकी, डेटा कम्युनिकेशन की। एक बार जल्दी से नोट डाउन कीजिए डेटा कम्युनिकेशन चार विशेषता। ओके, देखो नेक्स्ट पॉइंट देखो, देखो नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं भाई आपके जो पर्टिकुलर जो डेटा पैकेट है, देखो यहाँ पे जो पर्टिकुलर, यहाँ पे इसका मतलब है कि हम यहाँ पे जो डेटा एक्सचेंज कर रहे हैं, देखो यहाँ पे जो डेटा आपका एक्सचेंज कर रहे हैं, तो इसमें हम बात कर लेते हैं कि भाई आपका जो डेटा है ना वो डेटा का रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं, डेटा किस टाइप से आपके रिप्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे बात करते हैं डेटा रिप्रेजेंटेशन। रिप्रेजेंटेशन मतलब है कि हम भाई जो आपके पास में आज के दिन जो डेटा है वो किस रूप में हो सकता है, ठीक है। अब देखो एक पॉइंट समझो यहाँ पे कि डेटा के अगर रूप की बात करें तो भाई डेटा आपका नॉर्मली क्या हो सकता है, या तो टेक्स्ट के फॉर्म में हो सकता है, भाई टेक्स्ट डेटा होगा, ठीक है, या मैं कह सकता हूँ किस फॉर्म में हो सकता है, आपके नंबर की फॉर्म में हो सकता है डेटा, टेक्स्ट होगा, नंबर होगा, या मैं कह सकता हूँ क्या, क्या होगा आपके इमेज डेटा होगा, क्या होगा आपका इमेज डेटा होगा, या फिर क्या होगा आपका वीडियो डेटा होगा, या फिर क्या होगा आपका ऑडियो डेटा होगा। अब देखो, अब ये जो आपके डेटा के जो रूप है यहाँ पे, भाई आपके पास में टेक्स्ट है, नंबर है, इमेज है, ऑडियो है, वीडियो है। तो यहाँ पे आपको पता है आपके डेटा चाहे कितने भी रूप में हो, आपका जो पर्टिकुलर जो आपका कंप्यूटर है वो आपके किस रूप में, आपके बाइनरी फॉर्मेट में आपके डेटा को समझता है। तो देखो यहाँ पे जब भी हम कंप्यूटर की बात करते हैं, जब भी हम कंप्यूटर की बात करते हैं तो हम बात करते हैं कि यहाँ पे आपके किसमें, आपके बाइनरी फॉर्मेट में डेटा हो। इसका मतलब है कि ये क्या आता है, ये बाइनरी को समझता है, ठीक है। इसका मतलब किसको समझता है, इसका मतलब समझता है जीरो और वन को समझता है। अब आपको करना क्या है भाई, आपके पास में सपोज करो कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि मुझे मेरे नाम को, जैसे मैं कह रहा हूँ देखो, देखो मुझे मेरे नाम को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस के बीच में क्या करना है, शेयर करना है, ठीक है। भाई मेरा नाम सुनील है और मुझे क्या करना है, इसको एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस के बीच में क्या करना है, शेयर करना है। अब देखो, अब यहाँ पे समझो, यहाँ पे मैं इन डिवाइस के बीच में मेरा नाम शेयर कर रहा हूँ, तो क्या नाम मैं डायरेक्टली शेयर कर दूंगा? क्या ऐसा है कि मैं नाम पे सीधा, ठीक है मैं नाम यहाँ पे रख दूँ डायरेक्टली शेयर हो जाएगा? नहीं, नाम मैं डायरेक्टली शेयर नहीं कर सकता। तो क्या करूंगा फिर भाई, सबसे पहले तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो पर्टिकुलर डेटा है इसको सबसे पहले तो मुझे जीरो वन की फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और उसके बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, सिग्नल में कन्वर्ट करके मुझे भाई केबल या वायरलेस के थ्रू जो भी है उसके उसके थ्रू भेजना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो पर्टिकुलर जो डेटा है यहाँ पे आपका कैसा है, ये टेक्स्ट डेटा है। देखो ये पर्टिकुलर डेटा कैसा है, टेक्स्ट डेटा है। अब टेक्स्ट डेटा को रिप्रेजेंट करने के भी बहुत सारे तरीके होते हैं। अगर मैं बात करूं आज के दिन, अगर आपके टेक्स्ट डेटा को रिप्रेजेंट करने के तरीके की बात करूं तो यहाँ पे हम बात करते हैं किसकी, कोडेड स्कीम बात करते हैं। हम बात करते हैं किसकी, कोडेड स्कीम बात करते हैं। और कोडेड के रूप में अगर हम बात करते हैं तो देखो सबसे प्रचलित जो आपका कोडेड स्कीम है वो कौन सा है, यूनिकोड है। कौन सा है, यूनिकोड है, ठीक है। यूनिकोड होता है ना आपके, यूनिकोड होता है U T F eight sixteen thirty two, वो आपके यूनिकोड है, ठीक है। बेसिक में आप इन चीजों को बहुत अच्छे चर्चा करेंगे, यहाँ पे मैं नॉर्मल आपको बता देता हूँ। इसी टाइप से आपका क्या होता है, एक आस्की कोड होता है, सुना है ASCII, American standard code for information interchange. इसका मतलब होता है कि ये जो आपके जो कोडेड स्कीम है, ये कोडेड स्कीम क्या है, एक टाइप से मैं कह रहा हूं कि यहाँ पे आपके पास जो भी आपके पास टेक्स्ट टेक्सचुअल डेटा है उसको यहाँ पे एक फिक्स एक फिक्स वैल्यू दी हुई है, ठीक है। उससे क्या होगा, देखो समझो कि यहाँ पे अगर हम बात करते हैं भाई आस्की की बात करते हैं, तो American standard code for information interchange एक स्टैंडर्ड कोड है जो क्या करता है, जो आपके कीबोर्ड्स के ऊपर जितने भी सिंबल्स मौजूद है ना, उन सारे सिंबल्स को एक यूनिक वैल्यू असाइन करता है। अब यहाँ पे यूनिक वैल्यू असाइन करने से बेनिफिट क्या होगा, देखो समझो यहाँ पे, यहाँ मैं कह रहा हूं कि देखो यहाँ पे अगर मैं कैपिटल ए की बात करता हूं, जब भी आप कीबोर्ड में कैपिटल ए टाइप करते हो तो आपके पीसी के द्वारा उसे क्या समझा जाएगा, 65 समझा जाएगा। क्या समझा जाएगा, 65 समझा जाएगा। और रियल में 65 भी नहीं होता है, रियल में तो जीरो वन की फॉर्म में होता है। और जीरो वन की फॉर्म में भी यहाँ पे हम दो फॉर्मेट की बात करते हैं, एक तो आस्की सेवन और एक आस्की एट। तो यहाँ पे जब हम आस्की सेवन की बात करते हैं, देखो आस्की सेवन की बात करते हैं तो आस्की सेवन एक सेवन बिट कोड होता है, और सेवन बिट, तो सेवन बिट जो कोड होता है इसकी सहायता से हम टोटल कितने भाई सेवन बिट कोड होते हैं आज की बेसिक में और अच्छे से क्लियर करेंगे इन चीज़ों को। सेवन बिट का मतलब होता है टू की पावर सेवन, एक सौ अट्ठाईस सिंबल को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर जो ए है ना, इस एक को रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे कितने सेवन बिट चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन बिट के रूप में अगर बात करूं तो सिक्सटी फाइव होता है। ये रियल में क्या होता है, वन जीरो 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 भाई चौसठ बत्तीस सोलह आठ चार दो और एक, ठीक है, one two three four five six और सेवन। तो ये क्या होता है, ये जब भी आप कीबोर्ड देखो ध्यान रखना, जब भी आप कीबोर्ड में ए प्रेस करते हो ना, रियल में आपके कंप्यूटर के द्वारा ये समझा जाता है। इसी टाइप से, इसी टाइप से यहाँ पे आप आगे चल के देखो ए बी सी डी आपके नंबर जैसे सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स, इस टाइप जैसे स्मॉल ए की बात करते हैं तो स्मॉल ए को जो नंबर आस्की में गिवन हो कौन सा है, नाइनटी सेवन, कौन सा है, नाइनटी सेवन। तो ये जो, ये जो सिक्सटी फाइव नाइनटी सेवन नंबर है ना, ये नंबर भी हमें अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए बताए गए हैं। रियल में तो इनका ये कंसेप्ट होता है, क्योंकि आपके जो पर्टिकुलर जो पीसी है ना उसके द्वारा तो जो कंप्यूटर है उसके द्वारा तो जीरो वन की फॉर्म में डेटा को समझा जाएगा। अब देखो ये, ये मैं आपको बता क्यों रहा हूं, देखो ये डेटा को रिप्रेजेंट करने का ये तरीका क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आपको इन सभी रूप के डेटा को आपको नेटवर्क में भेजना है। अब आप समझो, देखो थोड़ा सा यहाँ पे एक दिमाग थोड़ा सा लॉजिकल समझो इस चीज को कि यार जब भी हम एक सुनील को, सुनील नाम को जब डेटा को ट्रांसमिट करेंगे तो अगर मैं आस्की सेवन की बात करूंगा तो प्रत्येक यहाँ पे जो करेक्टर्स है ना उसको मैं सात बिट बाइनरी बिट्स में कन्वर्ट करके क्या करूंगा, ट्रांसमिट करूंगा। अब सोच के देखो वन टू थ्री फोर फाइव, आप कितने फाइव करेक्टर हैं, फाइव करेक्टर के लिए टोटल आपके कितने बिट्स ट्रांसमिट करनी पड़ेंगे आपको। जब मैं आस्की सेवन की बात करूंगा तो seven multiply five, thirty five bits, zero one की बिट्स, थर्टी फाइव जीरो वन की बिट्स सिर्फ और सिर्फ इस पर्टिकुलर नाम को इन दोनों डिवाइस के बीच में एक्सचेंज करने के लिए आपको शेयर करनी पड़ेगी। तो इस टाइप से ये तो आपके सिर्फ और सिर्फ आपके टेक्स्ट डेटा की बात है भाई, ये तो आपके नॉर्मल टेक्स्ट डेटा की बात है। जब हम बात आगे आगे बढ़ते देखो नंबर भी जो होता है, नंबर भी ठीक है, नंबर भी हम बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेंगे। आपके इमेज आती है, ऑडियो आता है, जो ऑडियो वीडियो आता है, तो इमेज आपके क्या होता है भाई, आपके पिक्सल्स का कलेक्शन होता है, और प्रत्येक जो पिक्सल्स होते हैं उस प्रत्येक पिक्सल क्या होती है, एक वैल्यू होती है। भाई हम पिक्सल्स को जो वैल्यू देते हैं उसी के बेस पे तो कलर डिसाइड होता है और उसी से हमारी पूरी इमेज बनती है। तो ये, ये तो आपके नॉर्मल डेटा की बात होगी, नॉर्मल डेटा कहानी होगी। अब समझो, देखो ध्यान रखना, यहाँ पे सुनील को भेजने के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ जैसे S U N I L, यहाँ पे आपके फाइव करेक्टर्स के लिए आपको थर्टी टू बिट को ट्रांसमिट करना पड़ेगा, क्योंकि जब इंटरनली हम बात करेंगे ना बाद में, जब हम देखो डेटा रिप्रेजेंटेशन में जब आगे चलेंगे, इसका मतलब है कि इस पर्टिकुलर डेटा को जब सिग्नल की फॉर्मेट में बात करेंगे तो यहाँ पे ये चीजें बहुत काम आएंगी, क्योंकि आपके डायरेक्टली सिलेबस में पॉइंट भी गिवन है, डेटा रिप्रेजेंटेशन का डायरेक्ट पॉइंट गिवन है। मैं और भी अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे इस चीज को, भाई यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे बेसिक चीजें देख रहे हैं, अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, बट यहाँ पे जब आप समझोगे तो इसी के बेस पे आपका पूरा कंसेप्ट चलेगा। अगर मैं नेक्स्ट बात करूं, मैं नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि इमेज की बात करूं, देखो पॉइंट समझना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कोई भी एक इमेज की बात करता हूँ, ठीक है। तो इमेज होती क्या है उस पॉइंट को समझो। देखो ये इमेज होती क्या है, भी आप पता है जो आपकी इमेज होती है वो कलेक्शन ऑफ क्या होती है, पिक्सल्स होती है। क्या होती है, पिक्सल्स का कलेक्शन होती है, ठीक है। जो आप पता है कि पिक्सल्स के कलेक्शन होती है और पिक्सल्स के कलेक्शन से क्या होती है, इमेज बनती है। और आपके क्या होते हैं, प्रत्येक पिक्सल्स पे क्या होता है, एक प्रत्येक पिक्सल्स की एक वैल्यू होती है और उस वैल्यू के अकॉर्डिंग आपकी पिक्सल्स की क्या होती है, कलर डिसाइड होता है, ठीक है। तो इमेज आपकी दो टाइप की हो सकती है भाई, ग्रे स्केल इमेज उसके मतलब ब्लैक एंड व्हाइट इमेज और आपकी कलर इमेज। तो देखो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि आपके पास कोई भी एक इमेज है, ठीक। इमेज का मतलब होता है कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ क्या, कलेक्शन ऑफ, आप पास क्या है, collection of pixels, collection of pixels, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो इमेज है, इमेज का मतलब है कलेक्शन ऑफ पिक्सल्स, इसका मतलब होता है ये जो है ना, ये पर्टिकुलर क्या है, एक पिक्सल है, ये पर्टिकुलर क्या है, एक पिक्सल है। इसका मतलब होता है आपकी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन जहां पे आके मिलती है आपके पिक्सल बनती है। आप देखते हो ना जैसे आपके इमेज का, इमेज का आपका होता है रेजोल्यूशन होता है, ठीक है। इसका मतलब होता है जितनी ज्यादा आपके पिक्सल्स होंगे उतनी हाई क्वालिटी की इमेज होती है, बट वो मेमोरी ज्यादा कंज्यूम करेगी, ठीक है। समझो देखो जैसे आप, आप वीडियो चलाते हो ना भाई, आप मेरी पर्टिकुलर ऐप में वीडियो चला रहे हो या फिर आप यूट्यूब पे वीडियो चलाते हो, तो आप क्या करते हो, आप उसमें क्या करते हो, आप पिक्सल्स की साइज चेंज करते हो, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है वहां पे फ्रेम की, देखो ध्यान रखना, आप ऐसे करते हो डिफरेंट डिफरेंट आपके फॉर्मेट वीडियो, जैसे 144, फिर 240, फिर आपके 360, फिर 540, फिर 720, फिर 1024। इसका मतलब वहां पे कर क्या रहे हो, वहां पे एक्चुअली क्या कर रहे हो आप, जो इमेज है ना उसकी क्वालिटी चेंज कर रहे हो, क्योंकि जो वीडियो होता है वो भी कलेक्शन ऑफ इमेज ही बनता है, जिसको हम बाद में देखेंगे। जो फ्रेम, उसमें क्या होता है, एक फिक्स टाइम ड्यूरेशन में आपकी फ्रेम प्रोसेस होती है और उसी को हम क्या कह देते हैं, वीडियो कह देते हैं। तो यहाँ पे ये जो सारी कहानी है, ये जो सारी कहानी है, जो पिक्सल्स की कहानी है, इसका मतलब है कि अगर मैं कलर इमेज की बात करूं, देखो जब मैं यहाँ पे कलर इमेज की बात करता हूं तो यहाँ पे जो कलर इमेज होती है, कलर जो इमेज होती है, उस कलर इमेज के लिए यहाँ पे जो प्रत्येक पिक्सल होता है ना, उस प्रत्येक पिक्सल में एक आरजीबी की वैल्यू होती है। अब देखो आरजीबी की वैल्यू दो टाइप पे हो सकती है, या तो कंबाइंड वैल्यू होगी या फिर क्या होगी, अलग अलग वैल्यू होगी आरजीबी की। जो बहुत हाई क्वालिटी की इमेज होती है उसमें आरजीबी की वैल्यू अलग अलग होती है। जब हम कंबाइंड वैल्यू बात करेंगे तो आरजीबी के रूप में यहाँ पे दो जीरो से लेके 255 के बीच में यहाँ पे एक वैल्यू होगी, और ये जो पर्टिकुलर दो सौ, जीरो से लेकर 255 बीच जो वैल्यू है ना, ये वैल्यू आपके हर एक वैल्यू पे एक फिक्स कलर है, ठीक है। देखो ध्यान रखना, आपके जो पिक्सल्स बनते हैं ना, जैसे प्राइमरी जो पिक्सल्स बनते हैं वो आपकी आरजीबी रेड ग्रीन और ब्लू, आप पता है ना रेड ग्रीन और ब्लू से मिलके आपका प्राइमरी पिक्सल बनता है, ठीक है। हम पढ़ेंगे मल्टीमीडिया, आपको गिवन है, मल्टीमीडिया सब्जेक्ट में चीजें देखेंगे, मतलब जो बाकी जो सब्जेक्ट उनको कोरिलेट करता चल रहा हूँ मैं यहाँ से, क्योंकि इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के थ्रू आपको बहुत सारी नॉलेज गेन करनी है, जिससे कि बाकी सब्जेक्ट पढ़ने में आपको बहुत आसानी से इजीली सी चीजें समझ में आ जाए। तो यहाँ मैं कह रहा हूँ कि आपके आरजीबी है, आरजीबी का मतलब है 0 से 255 के बीच में यहाँ पे जो वैल्यू है ना, उस 0 से 255 के बीच की वैल्यू यहाँ पे एक पिक्सल से देते हैं। और ये जो 0 से 255 के बीच की वैल्यू है ना, ये भी क्या होती है, रियल वैल्यू ये नहीं होती है, रियल वैल्यू तो यहाँ पे 0 1 की फॉर्म में होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर 0 से 255 बात करूँ तो यहाँ पे टोटल आपके कितने, भाई 255 को रिप्रेजेंट करने के लिए टोटल कितने बाइनरी बिट चाहिए, 8, ठीक है। तो प्रत्येक पिक्सल्स के ऊपर कितने बिट होते हैं, 8 बिट होते हैं। और देख लो आपके पास कितने पिक्सल्स हैं भाई, अदर जो आपकी जो इमेज होती है उसकी क्वालिटी के बेस पे आपके पिक्सल चलते हैं। तो जो क्वालिटी के बेस पे आपके पिक्सल चलते हैं ना, उसके बेस पे ही आपकी इमेज की क्वालिटी डिसाइड होती है। तो ध्यान रखना, आप नॉर्मल से नॉर्मल इमेज की बात करोगे ना, तो उसके रूप में आप सोचो कितने सारे डेटा को आप ट्रांसमिट कर रहे हो। और जब हम वीडियो की बात कर रहे हैं तो वीडियो क्या होता है, कलेक्शन ऑफ इमेज, और उसको हम क्या करते हैं, एक, एक क्या फ्रेम सेट में क्या करते हैं, प्ले करते हैं। तो आप सोचो कितना डेटा 0 1 की फॉर्म में कितना डेटा एक्सचेंज हो रहा है। तो ये, ये, ये पावर है आज के दिन, ये पूरा पूरी दुनिया घूम रही है ना आज, आप घर पे बैठ के लाइव क्लास देख पा रहे हो, ये सारी जो पावर है ना, ये सारी पावर यही है, 0 1 की फॉर्म में डेटा घूम रहा है आपके पास। तो ये, ये पूरा जो डेटा है ना, ये रिप्रेजेंट करने का जो डेटा का तरीका है, ये डेटा के बहुत सारे रूप हैं। इन सारे रूप को हम क्या करेंगे, 0 1 की फॉर्म में क्या करेंगे, ट्रांसमिट करके डेटा को हम एक स्थान दूसरे स्थान पर लेके जाएँगे। और रियल में डेटा ले जाने के लिए तो हम क्या करेंगे, उसको सिग्नल में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि आपकी जो केबल्स होती हैं वो आपकी क्या सिग्नल की फॉर्म में डेटा को लेके जाती है। जो आपकी नॉर्मल, जैसे अगर मैं टी स्टेट पे कोएक्सियल बात करें, सिग्नल ऑप्टिकल फाइबर आपकी किसमें, लाइट की फॉर्म में। और आज के दिन तो पूरा पूरा नेटवर्क किस पर बेस्ड है, लाइट की फॉर्म पर बेस्ड है, ठीक है, पूरी पूरी कहानी लाइट की फॉर्म पर बेस्ड है। तो ये सारी कहानी हम देखने वाले हैं। तो एक बार जल्दी से नोट डाउन कीजिए इसको।
हम्म नेक्स्ट देखें। ओके, हो गया, नोट डाउन हो गया। एक बार स्टार्टिंग में बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ों पे हम कंसंट्रेट करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे हम आगे जब डेप्थ लेवल पे जाएंगे तो आपको चीज़ें बहुत आसान लगेंगी, क्योंकि बात यह है कि जब बेसिक चीज़ों पे आप अच्छे से फोकस करोगे ना तो आपके डेप्थ कंसेप्ट आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे, बहुत ईजीली आप उन चीज़ों को समझ पाओगे, ठीक है। हम्म, देखो ये बहुत ईजी सा, मतलब मैंने आपको जस्ट ये समझाया था कि भाई जब डिवाइसेस के बीच में डेटा कम्युनिकेशन की बात आती है तो रियल में आप क्या करते हो, जो एक्चुअल में जो डेटा होता है ना वो किस रूप में आप भेजते हो, ठीक है। आप तो ठीक है, आपके लिए तो वीडियो भेज रहे हो, अरे सोच के देखो इंटरनली क्या कंसेप्ट है। आप यूट्यूब से वीडियो प्ले कर रहे हो, आप यूट्यूब से लाइव स्ट्रीमिंग के द्वारा आप क्या देख रहे हो, क्लास देख रहे हो। आप देखो इंटरनली उसका मैकेनिज्म समझो, क्योंकि एग्जाम क्रैक करने के लिए उसका इंटरनली मैकेनिज्म ही काम आएगा। लास्ट टाइम एग्जाम में आपके दो क्वेश्चन पूछे गए थे इसी पे, भाई आपके जो एक तो क्या होती है लाइव स्ट्रीम होती है, उसके बाद लाइव स्ट्रीम जब कंप्लीट हो जाती है उसके बाद किस रूप में हो जाती है, स्टोर्ड स्ट्रीमिंग के रूप में हो जाती है। तो बाद में क्या स्टोर्ड स्ट्रीमिंग से आप क्या दे-, देखते हो, रिकॉर्डेड वीडियो देखते हो। तो ये सारी कहानी भी हम इंटरनेट की दुनिया जब पढ़ेंगे वहां पे समझेंगे सारी कहानी को, ठीक है। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं कि टाइप्स ऑफ ट्रांसमिशन मोड की बात कर लेते हैं, या फिर मैं कहता हूं कि आपके डेटा फ्लो को, डेटा फ्लो कितने टाइप से कर सकते हैं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट एक टॉपिक चर्चा कर लेते हैं, यहाँ पे आपका नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो चर्चा कर लेते हैं ट्रांसमिशन मोड। कौन सी टॉपिक चर्चा करते हैं? ट्रांसमिशन मोड की चर्चा कर लेते हैं। और ट्रांसमिशन मोड का मतलब भाई यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि डेटा फ्लो, ट्रांसमिशन मोड का मतलब किसकी बात कर लेते हैं, डेटा फ्लो की बात कर लेते हैं, ठीक है। भाई आपके डिवाइसेस के बीच में डेटा फ्लो कितने टाइप से हो सकता है उसके ऊपर हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो भाई डेटा फ्लो की जब हम चर्चा कर लेते हैं तो आपके तीन टाइप का डेटा फ्लो की बात करते हैं यहाँ पे हम। पहले हम बात करते हैं किसका, सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन, ठीक है, सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन, ठीक है। फिर हम सेकंड बात करते हैं half duplex transmission, half duplex transmission, simplex transmission, half duplex transmission. फिर यहाँ पे हम नेक्स्ट बात करते हैं किसकी, फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन। किसकी बात करते हैं, full duplex transmission, full duplex transmission, ठीक है। Simplex, half duplex, full duplex transmission, okay.
हम्म, तो यहाँ पे तीन टाइप के आपके क्या है ट्रांसमिशन मोड है। इसका मतलब डेटा फ्लो, कि हम जो आपके डिवाइसेज है उनके बीच में डेटा किस रूप में फ्लो कर सकते हैं, ठीक है। भाई यहाँ पे अगर सिंप्लेक्स की बात करें तो आपका वन वे कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। हाफ डुप्लेक्स और full duplex two way communication होता है, लेकिन इसमें आपके डिफरेंस होते हैं। हाफ डुप्लेक्स क्या होता है, आपके जब सेंडर मतलब एक बार में एक ही डिवाइस भेज सकती है, ठीक है, दोनों डिवाइस एक साथ नहीं भेज सकती। फुल डुप्लेक्स में दोनों डिवाइस एक साथ कम्युनिकेट कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम तीन टाइप के ट्रांसमिशन मोड या फिर हम बात करते हैं डेटा फ्लो की बात करेंगे। तो जल्दी से नोट डाउन कीजिए आपके simplex transmission, half duplex transmission और फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन, ठीक है। सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्या, सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन। पहला आपका ट्रांसमिशन मोड कौन सा होता है, सिंप्लेक्स। कौन सा होता है आपका, सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन। देखो नाम से पता लगा सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन, इसका मतलब है वन वे कम्युनिकेशन। देखो सिंप्लेक्स मतलब यहाँ पे क्या होता है आपके one way communication, one way communication मतलब एक दिशा में डेटा को भेजना, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, सिंप्लेक्स नाम से पता लग रहा है, मतलब क्या होगा, एक आपके सेंडर डिवाइस होगा, दूसरी आपके रिसीवर डिवाइस होगा। तो इसका, इसका यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन में यहाँ पे कह रहा हूँ कि आप एक तो क्या होता है आपके पास, एक तो सेंडर डिवाइस होता है और दूसरा क्या होता है आपका, दूसरा क्या होता है यहाँ पे आपका रिसीवर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ एक तो आपका सेंडर डिवाइस होता है और दूसरा क्या होता है आपका रिसीवर होता है। इसका मतलब होता है कि सेंडर के द्वारा, देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपका जो कम्युनिकेशन कैसा है, यहाँ पे कम्युनिकेशन कैसा है, यूनिडायरेक्शनल। कैसा है, यूनि, यूनिडायरेक्शनल मतलब एक दिशा में ना, यूनिडायरेक्शनल मतलब एक दिशा में, ठीक है। इसका मतलब एक डिवाइस यहाँ पे भेजने वाला होगा, दूसरी डिवाइस यहाँ पे रिसीव करने वाला होगा, ठीक है। अब यहाँ पे सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन का आप एग्जाम्पल बताओ मुझे, कौन कौन से ट्रांसमिशन आपके सिंप्लेक्स होते हैं। जल्दी से मुझे एक बार सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन का एग्जाम्पल बता दीजिए भाई, कौन कौन से ट्रांसमिशन आपके सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन कैटेगरी में आते हैं। जल्दी से कमेंट्स करके आंसर दीजिए मुझे, सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन कौन कौन से हैं। ऐप वाले बच्चे तो कमेंट्स कर सकते हैं, यूट्यूब वाले नहीं कर सकते, ऐप वाले बच्चे कमेंट्स करके बताओ सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन कौन कौन से होते हैं। तो देखो जब मैं सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन की बात करूं तो भाई यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कहता हूं आपके वन वे कम्युनिकेशन होता है, जिसमें अगर एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल आपका क्या हो गया भाई, आपका ए एम एफ एम रेडियो हो गया, ठीक है। इसी टाइप से आपका जैसे, ए, हम बोलते हैं ना आपके जब टीवी सेटअप बॉक्स होता है आपका, टीवी सेटअप जो बॉक्स होता है, ये सारे किसके एग्जाम्पल हैं? ये सारे सिंप्लेक्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। जैसे F M A M radio में आप सिर्फ सिग्नल रिसीव कर सकते हो, ना आप सिर्फ सिग्नल रिसीव कर सकते हो, आप सिग्नल वापस से नहीं भेज सकते, ठीक है, ये सिंप्लेक्स है। इसी टाइप से जो आपके रिमोट होते हैं, ट्रेडिशनल जो रिमोट होते हैं, ठीक है, इस टाइप से जो जब बात करते हैं जो आपके रिमोट होते हैं वो सारे क्या हैं? सिंप्लेक्स हैं भाई। पर्टिकुलर जैसे रिमोट से आप क्या करते हो भाई, जैसे एसी कमांड देते हो, टीवी कमांड देते हो, तो वो क्या है? वो आपका सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन है। इसका मतलब है कि आप सिर्फ डेटा भेज सकते हो वहाँ पे। इसका मतलब है कि आपका जो रिमोट है वो सेंडर डिवाइस है, आपका जैसे टीवी लगा हो रिसीवर डिवाइस है, ठीक है। तो पहला ट्रांसमिशन मोड क्या होगा आपका? सिंप्लेक्स, ठीक है। जो केबल टीवी नेटवर्क हो गया, इसका मतलब आपका A M F M radio हो गया, तो ये सारा। तो इसमें लिख लीजिए, पॉइंट लिख लीजिए, सिंप्लेक्स में पॉइंट लिखो भाई, आप पॉइंट लिखो सिंप्लेक्स में साथ साथ लिखो, हम्म, पॉइंट लिखो। Simplex transmission, simplex transmission one way communication होता है। Simplex transmission one way, one way communication होता है, वन वे कम्युनिकेशन होता है, जिसमें कि, जिसमें कि एक डिवाइस के द्वारा डेटा सेंड किया जाता है, जिसमें कि एक डिवाइस के द्वारा सेंड किया जाता है और दूसरी डिवाइस के द्वारा, और दूसरी डिवाइस के द्वारा डेटा रिसीव किया जाता है, और दूसरी डिवाइस द्वारा डेटा रिसीव किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, वन वे कम्युनिकेशन होता है, आपकी एक सेंडर डिवाइस होती है, दूसरी रिसीवर डिवाइस होती है, ठीक है। अच्छा, इसके अगर वन वे कम्युनिकेशन का और अगर एग्जांपल बात करें तो और एग्जांपल कौन कौन से हो जाएँगे भाई आपके, यहाँ बात करता हूँ, अगर नेक्स्ट एग्जाम्पल बात करता हूँ तो आपके जैसे कीबोर्ड हो गया भाई, कंप्यूटर के दृष्टिकोण की बात करें, जैसे आपका कीबोर्ड हो गया, आपके माउस हो गया, ठीक है, आपका ट्रेडिशनल मॉनिटर हो गया, यहाँ मैं कह रहा हूँ आपका ट्रेडिशनल आपका मॉनिटर हो गया, ये सारे क्या हैं, ये सारे आपके सिंप्लेक्स के एग्जाम्पल हैं। जैसे आपके कीबोर्ड, माउस, ट्रेडिशनल मॉनिटर, ठीक है। आप स्मार्ट मॉनिटर की बात नहीं कर रहा मैं, ध्यान रखना, स्मार्ट मॉनिटर आपका ट्रेडिशनल जो पुराना जो आपका मॉनिटर आता था, बड़ा सा डब्बा सा मॉनिटर आता था, वो आउट क्या था, आउटपुट डिवाइस था, ठीक है। तो कीबोर्ड क्या होता है भाई, सिर्फ इनपुट दे सकता है, माउस भी इनपुट दे सकता है, और ट्रेडिशनल मॉनिटर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ क्या आउटपुट डिस्प्ले कर सकता है। तो ये सारे क्या है, ये सारे आपके सिंप्लेक्स के एग्जाम्पल है। तो simplex, half duplex, full duplex, सिर्फ आपको इतना सा ध्यान रखना है कि भाई जब वन वे कम्युनिकेशन बात करते हैं, सिर्फ एक दिशा में डेटा का फ्लो हो रहा है, तो वो सारे क्या है, जितने भी एग्जाम्पल है एक दिशा में डेटा का फ्लो के लिए जो भी एग्जाम्पल है, सारे के सारे एग्जाम्पल किसके बनेंगे, सिंप्लेक्स बनेंगे। ओके, हम्म, हो गया, नोट डाउन हो गया। नेक्स्ट चले, ओके, नेक्स्ट देखते हैं। सेकंड आता है आपका हाफ डुप्लेक्स। सेकंड में बात करते क्या, हाफ डुप्लेक्स। बात करते किसकी, half duplex, half duplex transmission. देखो नाम से पता लग रहा है हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे टू वे कम्युनिकेशन होगा लेकिन एक साथ नहीं होगा। हाफ डुप्लेक्स नाम से पता है टू वे कम्युनिकेशन है लेकिन एक साथ नहीं है। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ मैं कह रहा हूँ भाई आपके दोनों डिवाइस सेंड और रिसीव कर सकती है, बट यहाँ पे दोनों डिवाइस सेंड और रिसीव एक साथ नहीं कर सकती। इसका मतलब है कि यहाँ पे जब मैं बात करूंगा, जब फर्स्ट डिवाइस आपके डेटा को डेटा सेंड कर रही होगी, देखो यहाँ पे पहली डिवाइस जब डेटा सेंड कर रही होगी तो दूसरी डिवाइस यहाँ पे डेटा सिर्फ और सिर्फ रिसीव कर सकती है। और यहाँ पे जब सेकंड डिवाइस डेटा सेंड कर रही होगी, देखो ये जो पर्टिकुलर डिवाइस है, सेकंड डिवाइस जब डेटा सेंड कर रही होगी तो पहली डिवाइस डेटा क्या कर रही होगी, रिसीव कर रही होगी। इसका मतलब यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पे आपके टू वे कम्युनिकेशन है। देखो यहाँ मैं कह रहा हूँ two way communication, two way communication, दोनों दिशा में आप डेटा भेज, भेज तो सकते हो, two way communication but not same instance of time, same instance, same instance of time. इसका मतलब होता है एक ही समय पे आप दोनों दिशा में एक साथ डेटा नहीं भेज सकते। भाई यहाँ पे क्या है, simple half duplex. Half duplex क्या है, जब ये पर्टिकुलर डिवाइस जब सेंडर बन रही है, देखो ध्यान रखना ये डिवाइस जब सेंडर बन रही है, डेटा सेंड कर रही है, तो यहाँ पे सेकंड डिवाइस क्या बनेगी, आपकी रिसीवर बनेगी, ठीक है। जब ये पहली डिवाइस आपकी सेंडर बननी है तो दूसरी डिवाइस आप क्या बनेगी, रिसीवर बनेगी। और जब आपकी दूसरी डिवाइस सेंडर बन रही है, देखो दूसरी डिवाइस जब आपकी सेंडर बन रही है तो पहली डिवाइस उस टाइम क्या बन जाएगी, रिसीवर बन जाएगी। अब जल्दी से मुझे इसका एग्जाम्पल बता दीजिए, उसके बाद आपको लिखवाऊंगा इसके पॉइंट। जल्दी से एग्जाम्पल बताओ, बहुत ईजी से एग्जाम्पल इसके, एक दो फिक्स एग्जाम्पल है, हम्म, एक दो इजी से एग्जाम्पल, जल्दी से एग्जाम्पल बता दीजिए। वही आपका टेलीफोन, जो आपके मोबाइल कम्युनिकेशन, टेलीफोन कम्युनिकेशन होता है, पूरा फुल डुप्लेक्स मोड होता है। आप दोनों यार एक साथ ऐसे थोड़ी तो है, जब आप बोलते हो तो सुन नहीं सकते, सुनते हो तो बोल नहीं सकते, दोनों एक साथ चलते हैं, फुल डुप्लेक्स पे चलते हैं, ठीक है। कंफ्यूज मत हो यार, ये बहुत ईजी से पॉइंट, इन पे इन पे कंफ्यूज होगे तो फिर आगे हमें बहुत डेप्थ तक जाना है। अधनिष्ठ बोर्ड है, हमें पता है ना संसार के जितने भी एग्जाम होते हैं वो सारे के सारे पेपर को सोल्व करना है हमें। इंडिया से बाहर भी अगर किसी यूनिवर्सिटी कोई एग्जाम पेपर है ना तो वो भी सोल्व कर लेना, ठीक है। तो जरूरी है ये सारी चीजें। तो अभी तो बिल्कुल बेसिक चीजों से स्टार्ट किया, डेप्थ तक जाएंगे। देखो हाफ डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स मतलब है टू वे कम्युनिकेशन, दोनों दिशा में क्या होगा डेटा का, दोनों दिशा में डेटा क्या होगा, फ्लो होगा, बट एक समय में एक ही दिशा में डेटा का फ्लो होगा, ठीक है। इसके एग्जाम्पल की बात करें यहाँ पे, देखो यहाँ पे अगर एग्जाम्पल की बात करें, तो एग्जाम्पल क्या होगा इसका यहाँ पे, भाई आपने वॉकी टॉकी का नाम सुना है, वोकी टोकी, भाई वोकी टोकी आपने देखा भी होगा यार, जैसे जो आपके पर्टिकुलर जो आपके सिक्योरिटी पर्पज के लिए जैसे पुलिसमैन वगैरह यूज नहीं करते वोकी टोकी, उसमें क्या होता है जब एक कोई पर्सन जब बोल रहा होता है तो उस टाइम पे वो क्या करता है भाई, सबसे पहले तो आप वोकी टोकी में सुनते हो, ठीक है, जब आप सुन रहे होते हो तो उस टाइम आप बोल नहीं सकते, जब आप बोल रहे होते हो उस टाइम आप सुन नहीं सकते। इसका मतलब क्या है, वहां पे एक बटन होता है, तो तब भी जब आपका वोकी टोकी आपका क्या होता है, रिसीवर होता है, लेकिन जब आपको डेटा सेंड करना है तो आपको उस बटन को प्रेस करना पड़ेगा। इसका मतलब है कि अब आपका वो रिसीवर नहीं रहेगा, अब आपको वो क्या बन जाएगा, सेंडर बन जाएगा, ठीक है। अब वो सेंडर बन जाएगा, उस जब वो सेंड करेगा तो उस टाइम पे वो रिसीव नहीं कर सकता। इसी टाइप से मैं कह रहा हूँ सिटीजन बैंड, देखो एक आता है आपका सिटीजन बैंड, सिटीजन बैंड ये पहले देखो सिटीजन बैंड एक पहले के समय में, सिटीजन बैंड क्या है, एक पहले के समय की ओल्ड टेक्नोलॉजी है जो आपके वोकी टोकी टाइप का सिस्टम होता था, ठीक है। वो भी क्या होता था, वो भी आपका क्या है, सिंप्लेक्स पर बेस्ड है, ठीक है। एक आपके जैसे कॉमन जैसे बहुत इजी इजी सा एग्जांपल है, जैसे जो रेलवे ट्रैक होते हैं, एग्जाम में आपके बहुत बार इस पे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जो रेलवे ट्रैक होता है वो भी क्या है, सिंप्लेक्स है। आप पता है रेलवे ट्रैक में जो आपके ट्रेन है वो दोनों साइड आ सकती है, बट सेम टाइम पे नहीं आ सकती। सेम टाइम पे आगे आएगी तो क्या हो जाएगा, कोलाइड है, कोलिजन हो जाएगा, संघात, टक्कर हो जाएगी। दोनों दिशा में आ तो सकती है बट सेम टाइम पे नहीं आ सकती। तो इसका मतलब क्या है, आपके रेलवे ट्रैक भी क्या है, सिंप्लेक्स है, ठीक है। एक बार जल्दी से ड्रॉ कीजिए, उसके बाद इसके बारे में पॉइंट लिखेंगे। साथ के साथ आप ड्रॉ डायग्राम, देखो जो भी आपके डायग्राम वगैरह है, साथ साथ आप ड्रॉ करते रहो डायग्राम वगैरह, क्योंकि एक इफेक्टिव वे में आपको स्टडी करना है। आपको नोट्स आपके खुद के सेपरेट प्रॉपर रेडी करने हैं। मेरे द्वारा पैनल पीडीएफ आपको प्रोवाइड की जाएगी, डोंट वरी। पैनल पीडीएफ, ये जो पैनल पीडीएफ है ये आपको अभी जस्ट आपको दो मिनट बाद ही आपके अपलोड के रूप में आपको मिल जाएगी ऐप पे। लेकिन आपके स्वयं के सेल्फ नोट्स भी एक रेस्पेक्टेड वो होते हैं ना, एक वैल्यू रखते हैं वो, ठीक है, तो वो जरूरी है। लिखो इसमें पॉइंट लिखो, हिंदी वाले बच्चे पॉइंट लिखो मेरे साथ में। हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में, साथ में पॉइंट लिखो, हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में, हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में दोनों डिवाइस, दोनों डिवाइस डेटा सेंड और रिसीव कर सकती है। हाफ डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में दोनों डिवाइस डेटा सेंड और रिसीव कर सकती है, डेटा सेंड और रिसीव कर सकती है, लेकिन एक समय में, लेकिन एक समय में, लेकिन एक समय में एक ही डिवाइस के द्वारा डेटा को सेंड किया जाएगा, डेटा को भेजा जाएगा, ठीक है भाई। दोनों डिवाइस, आपके दोनों डिवाइस डेटा सेंड और रिसीव कर सकती है, बट आपके एक समय में एक ही डिवाइस का होगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, दोनों डिवाइस कर तो सकती है, बट एक समय में क्या होगा, एक ही डिवाइस का होगा, तो वो क्या होगा, हाफ डुप्लेक्स, ठीक है। तो आपके हाफ डुप्लेक्स आपके यहाँ पे आ गया ना, हाफ डुप्लेक्स, जैसे आपके वोकी टॉकी हो गया, सिटीजन बैंड हो गया, रेलवे ट्रैक हो गया, पेजर वगैरह हो गया, जो आपके ये हाफ डुप्लेक्स मोड पे आपके काम करते हैं। देखो नेक्स्ट हम बात करते हैं फुल डुप्लेक्स की। थर्ड बात करते हैं किसकी, फुल डुप्लेक्स की बात करते हैं। देखो फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन, नाम से पता लग रहा है फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा कि यहाँ पे आपके क्या होंगे कि आपके दोनों डिवाइस आपके सेंड और रिसीव एक साथ कर सकती है साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ भाई आपके पास में फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन की बात करें तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ आपके दोनों डिवाइस, देखो ये दोनों डिवाइस है, ये क्या है, ये साइमल्टेनियसली आपके मतलब एक साथ, एक साथ आपके दोनों डिवाइस डेटा सेंड और रिसीव कर सकती है, ठीक है। तो रियल में इसके पीछे कंसेप्ट क्या होता है, देखो रियल में इसके पीछे कंसेप्ट क्या होता है वो कंसेप्ट समझना। यहाँ मैं कह रहा हूँ कि रियल में तो इसके पीछे क्या होता है, दो हाफ डुप्लेक्स कनेक्शन एक साथ पैरेलल बनाए जाते हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे रियल में तो कंसेप्ट क्या होता है, इसके इंटरनल जो इसका कंसेप्ट होता है वो होता है कि यहाँ पे क्या होता है, दो टू हाफ डुप्लेक्स, जो दो जो हाफ डुप्लेक्स कनेक्शन है, दो हाफ डुप्लेक्स कनेक्शन को क्या किया जाता है, एक साथ कंबाइंड किया जाता है। क्या किया जाता है, कंबाइंड किया जाता है एक साथ, ठीक है। इसका मतलब होता है कि यहाँ पे जैसे ये फर्स्ट डिवाइस, देखो यहाँ पे फर्स्ट डिवाइस है, ये आपके सेकंड डिवाइस है, तो यहाँ पे क्या होता है, जब दो आपके दो जो हाफ डुप्लेक्स कनेक्शन है वो एक साथ है, तो भाई एक जब पर्टिकुलर यहाँ पे मैं कह रहा हूँ, जब यहाँ पे पहली डिवाइस के द्वारा यहाँ पे इस पर्टिकुलर कनेक्शन से आपके डेटा भेजा जा रहा है, तो दूसरे डिवाइस के द्वारा यहाँ पे रिसीव भी, भाई यहाँ पे डेटा भेज भी सकते हो, रिसीव भी कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि आपके टू वे कम्युनिकेशन क्या होता है, two way communication, two way communication at same instance of time, same instance of time, एक ही समय में आपके दोनों डिवाइस के द्वारा डेटा सेंड और रिसीव किया जा सकता है। इसको क्या कहते हैं, फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन। क्या कहते हैं, फुल डुप्लेक्स। इसके एग्जांपल जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताइए, जल्दी से कमेंट्स करके इसके एग्जांपल बताइए। बहुत इजी इजी से एग्जांपल होंगे इसके तो, मतलब सीधी सी बात है, सिंप्लेक्स हाफ डुप्लेक्स, सिंप्लेक्स और हाफ डुप्लेक्स को पता लग गया तो आपके फुल डुप्लेक्स का तो एग्जांपल आपको पता ही लग जाएगा। जी आपके जैसे टेलीफोन कम्युनिकेशन हो गया आपका, आप अभी बताते हैं टेलीफोन कम्युनिकेशन फुल डुप्लेक्स होता है, टेलीफोन कम्युनिकेशन हो गया आपका, आपके पूरे जो इंटरनेट की दुनिया है भाई, आपके इंटरनेट की जो कहानी होगी, ठीक है, बहुत बच्चे वेब ब्राउजर में कंफ्यूज रहते हैं, जो आपका वेब ब्राउजर होगा फुल डुप्लेक्स है, ध्यान रखना दोनों काम एक साथ कर सकते हो वेब ब्राउजर में ना, कंफ्यूज मत रहना, ठीक है। तो ये आपके क्या है, ये आपके फुल डुप्लेक्स मोड के एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, दोनों डिवाइस आपके दोनों डिवाइस एक साथ पैरेलली, मतलब एक साथ दोनों डिवाइस आपके सेंड रिसीव कर सकती है। तो इंटरनली इसका कंसेप्ट क्या है, इंटरनली तो इसके क्या होता है, दो हाफ डुप्लेक्स मोड को एक साथ अटैच कर दिया जाता है और उसी से क्या बन जाता है आपका फुल डुप्लेक्स। आपको तो जैसे दो, सपोज करो दो रेलवे ट्रैक है, उनको हमने पैरेलली लगा दिया, तो ठीक है दोनों ट्रैक पे अब क्या हो सकती है, ट्रेन जा सकती है, तो क्या बन गया, फुल डुप्लेक्स बन गया। भाई एक ट्रैक, एक ट्रैक पे ट्रेन जब भाई जिस दिशा में एक ट्रैक पे जा रही है दूसरी, दूसरे ट्रैक पे दूसरी दिशा में जा सकती है, तो क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो हमने ट्रैक ही क्या कर दिए, दो ट्रैक को हमने पैरेलल लगा दिया, फुल डुप्लेक्स बन जाता है। तो यहाँ पे ये, ये सेम कंसेप्ट आपको फुल डुप्लेक्स का है। तो इंटरनली तो क्या होता है, टू हाफ डुप्लेक्स कनेक्शन को एक साथ पैरेलल अटैच करके आपके फुल डुप्लेक्स कनेक्शन बनाया जाता है, ठीक है। नोट डाउन कीजिए। इंटरनेट, व्हाट्सएप चैट वगैरह भाई फुल डुप्लेक्स है आपके सारे। हो गया, नोट डाउन हो गया। लिखो फुल डुप्लेक्स में, फुल डुप्लेक्स में लिखो, लिखो फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में, फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में, फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में दोनों डिवाइस के द्वारा, फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में दोनों डिवाइस के द्वारा एक ही, एक ही समय पर, फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में दोनों डिवाइस के द्वारा एक ही समय पर डेटा को सेंड और रिसीव किया जा सकता है। एक ही समय पर डेटा को सेंड और रिसीव किया जा सकता है, ठीक है। फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में क्या होता है, एक ही समय पे डेटा को सेंड और रिसीव किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ट्रांसमिशन मोड के मोड देखे। अब देखो ट्रांसमिशन मोड में बहुत इजी सा कंसेप्ट है और एग्जाम में इस पे बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। फ्रिक्वेंटली इस पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ओके। तो यहाँ पे तीन टाइप के ट्रांसमिशन मोड देखे, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। तो इजीली आपको समझ में आ गए होंगे, बस सिर्फ माइंड में आपको इतना सेट करना है कि सिंप्लेक्स में एक डायरेक्शन होती है, हाफ डुप्लेक्स में दोनों होती है बट सेम टाइम पे नहीं होती है, फुल डुप्लेक्स में क्या होता है, सेम टाइम पे होती है। तो आज की अगर क्लास की बात करें तो आज की क्लास हमने बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट बात की है कि रियल में आपको करना क्या है। भाई आपके पास में दो डिवाइस है, दो कंप्यूटर आपके पास में, उन दोनों कंप्यूटर के बीच में आपको क्या करना है, बातचीत करवानी है।
इसका मतलब क्या, डेटा कम्युनिकेशन पार्ट की चर्चा कर लेते हैं। भाई बातचीत का मतलब होता है डेटा, और कम्युनिकेशन मतलब क्या, भाई बातचीत करवाना। भाई स्टार्ट सब्जेक्ट यहीं से किया ना, डेटा कम्युनिकेशन। तो डेटा भाई कोई भी आपकी इंफॉर्मेशन, ठीक है, और उसे क्या करना है, कम्युनिकेट मतलब क्या करना है, आदान प्रदान करना है। तो डेटा कम्युनिकेशन का मतलब यहाँ पे हम करेंगे कि हमारे डिवाइसेस के बीच में क्या इंफॉर्मेशन शेयर। तो यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन शेयर की हम बात करेंगे तो यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले कि आपके बीच सबसे पहले हमने देखा कि जो पर्टिकुलर डेटा कम्युनिकेशन के लिए जो हमारे पास में कंपोनेंट है वो कौन-कौन से कंपोनेंट हमारे पास में होने चाहिए। तो हमने फाइव कंपोनेंट्स के बारे में चर्चा की, sender, receiver, transmission medium, message और प्रोटोकॉल, ठीक है। ये फाइव कंपोनेंट्स आपके पास में होने चाहिए डेटा कम्युनिकेशन करने के लिए। अगर इनमें से कोई भी एक नहीं होगा तो आप डेटा कम्युनिकेशन नहीं कर सकते, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट, हमने डेटा कम्युनिकेशन के लिए कुछ विशेषता देखी। भाई जब डेटा कम्युनिकेशन करेंगे तो कुछ तो कुछ विशेषता होनी चाहिए, ठीक है। तो भाई ऑनलाइन दुनिया में एक आपका पर्टिकुलर डिवाइस है वो इंडिया में, दूसरा आपका अमेरिका में, ठीक है। तो आपके जब भेज रहे हो डेटा तो कुछ तो विशेषता होनी चाहिए इनकी। तो सबसे पहले देखा डिलीवरी, भाई आपने जिसके लिए भेजा है उस तक ही आपका डेटा पहुंचना चाहिए। सेकंड देखा क्या, डिलीवरी। सेकंड देखा एक्यूरेसी, आपने जो डेटा भेजा है वो सेम डेटा पहुंचना चाहिए, क्योंकि हम देखेंगे ऑनलाइन दुनिया में हम फ्रॉड देखेंगे कैसे फ्रॉड होते हैं, सिक्योरिटी पढ़ेंगे हम यहाँ पे पूरा कंसेप्ट देखेंगे किस टाइप से कैसे लोग फ्रॉड करते हैं। थर्ड में देखा था क्या, टाइमलीनेस। इसका मतलब होता है एक जो आपने डेटा भेजा है उस आपके सही टाइम पे भी पहुंचना चाहिए। और लास्ट देखा जीटर, डेटा पैकेट के बीच का वेरिएशन क्या होना चाहिए, सही होना चाहिए। ये कहानी हमने समझी, हमने कंपोनेंट देखे, फिर हमने करेक्टरिस्टिक देखी, प्रॉपर्टीज देखी, फिर हमने देखा कि आपके जो डेटा होता है ना तो बहुत रूप का होता है, भाई text, number, audio, video, image, ये इतने सारे रूप का जो डेटा होता है ये रियल में जब कम्युनिकेट करते हैं तो कैसे इनको कम्युनिकेट, भाई और वीडियो है, वीडियो की खुद की विशेषता है, ऑडियो खुद की विशेषता है, इमेज की खुद की विशेषता है, कम्युनिकेट करने के लिए कैसे करें कम्युनिकेट। तो वो, वो कंसेप्ट हमने समझा कि कम्युनिकेशन मतलब इन सभी जो डेटा के इतने सारे रूप होते हैं उनको हम क्या बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट करके और उसके बाद में उसको सिग्नल्स की फॉर्म में हम क्या करते हैं एक दूसरे जगह पे भेजते हैं। तो उसके बाद हमने नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट किया। आज का हमने नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट पढ़ा कौन सा, डेटा फ्लो ट्रांसमिशन मोड। भाई किस टाइप से डिवाइसेस के बीच में हम डेटा का फ्लो कर सकते हैं, जिसमें हम देखा था क्या, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। कल की नेक्स्ट क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट स्टडी करेंगे, कौन सा, टोपोलॉजी। और टोपोलॉजी में देखेंगे कि अब आपको धीरे धीरे आपको क्या पढ़ना है। देखो यहाँ पे डेटा कम्युनिकेशन के पार्ट के बाद आपको अब क्या करना है, नेटवर्क पे जाना है। भाई ठीक है, आपको डेटा कम्युनिकेशन करना है, उसको करने के लिए आपको नेटवर्क तो बनाना पड़ेगा ना। बिना नेटवर्क बनाए कैसे कम्युनिकेट करोगे, कैसे डेटा, डेटा का आदान प्रदान करोगे। नेटवर्क बनाना, नेटवर्क मतलब है कि आपके पास जितने भी डिवाइस है जिनके बीच में हमें बातचीत करवानी उनको जोड़ना तो पड़ेगा ना।
तो उनको जोड़ने के लिए वे देखेंगे, फिजिकल वे देखेंगे कैसे फिजिकली उनको जोड़ा जाता है। और फिजिकली जोड़ते कि अपने आप डेटा एक्सचेंज करने लग जाएंगे? नहीं, फिजिकली जोड़ने के बाद भी क्या करना पड़ेगा, उनके ऊपर रूल लिखना पड़ेगा। इसका मतलब कल की क्लास में फिजिकल टोपोलॉजी लॉजिकल टोपोलॉजी पे चर्चा करेंगे, उसके बाद में हम नेटवर्क बनाएंगे। ओके, तो मिलते हैं कल की क्लास में, ठीक है। हम्म, ओके भाई, ऑनलाइन जो लाइव यूट्यूब पे लाइव जो स्टूडेंट है उनके लिए ये जो पर्टिकुलर जो क्लासेज है ये आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। डेफिनेटली आप लाइव क्लास अटेंड करके और आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर सकते हो। किसी भी टाइप का कोई भी डाउट है तो आप डेफिनेटली अपना कंसेप्ट क्लियर बहुत अच्छे से कर सकते हो। बस ये है कि आपको चैट की फैसिलिटी नहीं दी जाएगी। उसके पीछे भी रीजन है कि अब दो दिन तक हमने चैट की फैसिलिटी दी थी तो आपके जो चैट के रूप में जो आप भेजते हो वो कभी भी आप प्रॉपरली मतलब क्वेश्चन नहीं पूछते हो, वहाँ पे पता नहीं अनाप शनाप क्या ही बातें करते रहते हो। तो आपको ऑनलाइन क्लासेज है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दी जा रही है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाइए, शानदार कंसेप्ट मिलने वाला है, पूरा कंसेप्ट मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आपके लिए और अच्छी न्यूज़ है, ठीक है। मैं जितना जो भी सब्जेक्ट लेके आऊँगा ऑनलाइन वो पूरा ही दूंगा, फिर नेटवर्क लेके आऊँगा तो नेटवर्क पूरा कंप्लीट और बहुत अच्छे कंसेप्ट के साथ, मजेदार कंसेप्ट के साथ, मजे आ जाएंगे पढ़ने के बाद। ये अब भी कह रहा हूँ आपको, पढ़ोगे तो ऐसा फील होगा कि हाँ यार सच में कुछ नया देख सीख रहे हैं। और वो नया जो सीख रहे हैं ना उसके साथ क्वेश्चन सोल्व करना बहुत ईजी हो जाएगा। मैं इतनी आपको गारंटी दे रहा हूँ, आपके सारे के सारे टिप्स पे क्वेश्चन होने वाले हैं, बहुत आसानी से आप चीज़ों को सोल्व करोगे, ठीक है। तो आप इस लाइव क्लास को एंजॉय कीजिए। तो फिक्स आपका शेड्यूल तीन बजे का शेड्यूल, सवा तीन बजे का शेड्यूल रहेगा आपका लाइव क्लास का, सवा तीन से छः सात बजे तक क्लास चलेगी। तो डेफिनेटली आप एक फिक्स शेड्यूल अपना बना लीजिए, हाँ ठीक है हमें तीन बजे क्लास लेनी, तो आप लाइव आइए, यूट्यूब पे लाइव लीजिए, अपने notes hand to hand prepare कीजिए, क्योंकि बाद में तो क्लास क्या हो जाएगी, प्राइवेट में हो जाएगी। तो लाइव क्लास का आनंद लीजिए, फ़ायदा उठाइए इस क्लास का, क्योंकि डेफिनेटली कुछ मैंने आपसे प्रॉमिस किए थे कि आईए का आपको लगभग फिफ्टी परसेंट कोर्स यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट दे दूंगा, तो वो प्रॉमिस भी मुझे पूरा करना है आपसे। तो डेफिनेटली आपके लिए जो प्रॉमिस था वो प्रॉमिस मैं पूरा करूंगा। ये जो प्रॉमिस करता हूँ वो पूरा करके ही दिखाता हूँ। तो ये आपकी क्लास फिफ्टी परसेंट आपका सिलेबस के रूप में आपको आईए क्लास यूट्यूब पे मिला लिया। Okay, thank you, take care, bye, मिलते हैं ना।